सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। आज क्लास टेंथ NCERT EXERCISE 2.3। देखिए, पहली बात तो ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए है, तो अपने अपने शब्दों को पकड़ लीजिएगा, जो आपके हिंदी वाले हिंदी में और इंग्लिश वाले इंग्लिश में। वैसे हिंदी वालों को भी इंग्लिश आती है, इंग्लिश वालों की हिंदी थोड़ा गड़बड़ होती है। ठीक है, एक सेकंड ज़रा थोड़ा सा इसकी ब्राइटनेस बढ़ा दें। हाँ, थोड़ा गोरे लगेंगे, ऐसे बहुत काले लग रहे हैं। ठीक है, अब ठीक है ना? ठीक है। <clears throat> देखिए, बात हम करने जा रहे हैं Division Algorithm. Division Algorithm मतलब होता है भाग करने की विधि। एल्गोरिथम मतलब विधि होती है कि कैसे किसी को डिवाइड किया जाता है। जरा समझने की कोशिश करिएगा। Polynomial के बारे में आप पढ़ चुके हैं, बहुपद क्या होता है, ठीक है। उसके जीरोस के बारे में पढ़ चुके हैं आप नाइन्थ क्लास में, शून्य क्या होता है, कि किसी भी Polynomial का जीरोस क्या होता है, किसी भी बहुपद का शून्य क्या होता है। एक्स की वैल्यू रखोगे, अगर x की वैल्यू मान ले रखा आपने और वो Polynomial यानी बहुपद जीरो हो जाता है, तो आप कहेंगे वो उसका जीरोज है, शून्य है। इसके बारे में पढ़ चुके हैं, तो उसमें हम नाइन्थ क्लास में फ़िलहाल नहीं जा रहे हैं। अगर नहीं पढ़ा है तो नाइन्थ क्लास का वीडियो यहाँ पढ़ा है हमारे, उसमें डिस्क्रिप्शन में तो हम नहीं देंगे, लेकिन आप जा कर के सर्च कर सकते हैं। ज़रा समझिएगा, हमने पढ़ा है कि जैसे आप किसी भी डिवीज़न को करते हैं तो कुछ यहाँ लिखा जाता है, यहाँ जो लिखा जाता है उसको क्या कहते हैं, <clears throat> डिविडेंड कहते हैं इसको, है ना। इसको कहा जाता है डिविडेंड। जरा ध्यान से समझ लीजिएगा, क्योंकि हर जगह डिविडेंड नहीं लिखा जाएगा। हिंदी में इसको कहते हैं भाज्य, जिसको डिवाइड करते हैं उसको भाज्य, और यहाँ पर इसको इंडिकेट किया जाएगा पी एक्स से। हम पी एक्स ही लिखेंगे हर जगह, तो जहां पी एक्स लिखा जाए समझ जाइए इसको डिवाइड किया जा रहा है, ठीक है। जिससे डिवाइड करते हैं वो डिवाइजर होता है, डिवाइजर होता है, भाजक हिंदी में कहते हैं। और इसको यहां हम लिखेंगे जी एक्स से, जी एक्स जो एक्स ब्रैकेट में है ना, इसका मतलब ये एक्स के टर्म में दिया हुआ है, है ना। जो यहां पर आंसर आता है उसको क्वोशेंट कहते हैं, भागफल कहते हैं, और इसको लिखेंगे हम क्यू से, क्यू एक्स से, ठीक। और डिवाइड करने के बाद जो यहाँ बचता है उसको हम शेष, रिमाइंडर कहते हैं हिंदी में, इंग्लिश में।
रिमाइंडर कहते हैं और इसको हिंदी में कहते हैं शेषफल, और इसको हम आर एक्स लिखते हैं। ठीक है, इतना आपको पहले से मालूम है, क्लास सिक्स सेवन एट्थ में भी आपने पढ़ा है। अच्छा, दूसरी बात, एक कंडीशन ये होती है कि जब आप जी एक्स से डिवाइड कर रहे होते हैं तो अगर ये दो डिग्री का है तो रिमाइंडर कभी भी दो डिग्री का नहीं होगा। जितने डिग्री का ये है रिमाइंडर उससे कम डिग्री का होगा। भाई अगर एक्स स्क्वायर से आप डिवाइड कर रहे हो तो यहाँ एक्स स्क्वायर थोड़ी आएगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर फिर वहां पर डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, तो यानी कि degree of R x less than degree of g x. ये आप हिंदी में भी जानते हैं कि आर एक्स की जो डिग्री होती है, जो घात कहते हैं, यानी आर एक्स की जो घात है, घात आर एक्स की जो है वो जी एक्स की घात से छोटी होती है, है ना, और या जीरो होती है। ये भी हो सकती है डिग्री आर एक्स की क्या हो, जीरो हो जाए, डिग्री के बारे में बात कर रहे हैं, और आर एक्स जीरो भी हो सकता है, अगर इसका फैक्टर है तो जीरो हो जाएगा। ठीक है, लेकिन इसकी डिग्री इससे बड़ी नहीं हो सकती। ठीक है, तो सिंपल डिवाइड का तरीका होता है। और ये हम जानते हैं कि इसका इसका मल्टीप्लाई करें, यानी P x equal to G x into Q x, ये क्यू है ये जी है, इसका इसका मल्टीप्लाई करें और ये प्लस कर दें तो ये वैल्यू आती है। आपने बचपन से पढ़ा है, जैसे आपने पढ़ा है, मान लिया सेवन को डिवाइड करना चाहें टू से और टू थ्री जा सिक्स आएगा, वन रिमाइंडर, तो अगर इसका इसका मल्टीप्लाई करें टू इंटू थ्री और ये प्लस करें तो आंसर सेवन आएगा ना। तो ये नियम आपको मालूम है। इसी नियम का इस्तेमाल करके हम सिंपल मल्टीप्लाई करने जा रहे हैं, सॉरी डिवाइड करने जा रहे हैं। डायरेक्ट आप EXERCISE 2.3 पे आइए, ज़्यादा बहुकाल इसमें टाइट नहीं करेंगे। Come to the exercise 2.3। देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा है कि पी एक्स ये दिया गया है, इसको जी जी एक्स से डिवाइड करो और डिवाइड करने के बाद इसका क्वोशेंट और रिमाइंडर निकालो। ठीक, बस शुरू हो जाओ अपना क्लास टेंथ वाला, टेंथ में तो हो ही। X cube minus three x square plus five x minus three, ये डिवाइड का साइन। ये ध्यान रखिएगा, ये जो इसकी डिग्री होनी चाहिए ना वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में हो, सबसे बड़ी डिग्री फिर उससे छोटी, उससे छोटी, ऐसे ऐसे भी यहाँ होना चाहिए। ठीक है, यहाँ एक्स स्क्वायर माइनस टू। तरीका ज़्यादा समझिएगा, आपको तरीका आता तो सो फार सो गुड, अगर नहीं आता है तो ध्यान से समझिएगा। देखिए सबसे पहला हमारा काम होता है जो इसकी हाईएस्ट पावर होती है उसको कैंसिल करना है, यानी हम एक्स क्यूब को कैंसिल करना चाहते हैं और डिवाइड इससे करना है, डिवाइड इससे करना है, है ना। तो देखिए अगर एक्स क्यूब को कैंसिल तब कर पाएंगे जब नीचे एक्स क्यूब आ जाएगा।
एक्स क्यूब को तब कैंसिल करेंगे जब नीचे एक्स क्यूब आएगा और दोनों को माइनस करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा। तो सिंपल सी बात है, एक्स क्यूब के नीचे एक्स क्यूब लाना है, तो हम यहाँ पर किस चीज़ से मल्टीप्लाई कर दें कि एक्स क्यूब आ जाए, तो इसको हम देखते हैं। एक्स स्क्वायर में अगर एक्स से मल्टीप्लाई कर दें तो एक्स क्यूब आ जाएगा, तो हम कितनी बार ले जाएंगे इसको, एक्स बार ले जाएंगे, है ना। एक्स का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर करेंगे तो एक्स क्यूब आएगा, और जब एक्स का मल्टीप्लाई माइनस टू से करेंगे तो माइनस का टू एक्स आएगा। कहाँ लिखेंगे, इसी के डिग्री के नीचे, यहाँ पर माइनस टू एक्स लिखेंगे। लिख यहाँ भी सकते हो लेकिन डिग्री के नीचे लिखा करो, सेम डिग्री का टर्म सेम के नीचे आएगा। अब क्या करते हैं, दोनों को माइनस करते हैं, ये माइनस और ये माइनस हो जाएगा प्लस, ये दोनों कट गए। अब जितना बचा है सबको नीचे उतार लो। यहाँ ये बचा है माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर, देखिए प्लस का फाइव ये है और प्लस का टू ये है, तो प्लस का सेवन एक्स और ये माइनस का थ्री, ठीक है। अब देखो अब किसे कैंसिल करना है, अब हमको करना है माइनस थ्री एक्स स्क्वायर। तो चूंकि डिवीजन में जो नंबर आता है इसके नीचे उसको माइनस किया जाता है, तो सेम साइन नीचे होना चाहिए, मतलब इसके नीचे माइनस थ्री एक्स स्क्वायर होना चाहिए, और यहाँ एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर को किससे मल्टीप्लाई कर दें कि माइनस का थ्री आ जाए। क्वेश्चन सही नोट है, x cube minus three x square plus five x minus three, x बार ले गए तो आ गया x cube minus two x, तो ये सेवन, हाँ ठीक है। तो हम कितनी बार ले जाएंगे इसको, माइनस का थ्री बार ले जाएंगे। माइनस का थ्री से जब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर आएगा, और माइनस का थ्री जब इससे मल्टीप्लाई होगा तो प्लस का सिक्स होगा, इसके नीचे लिखा जाएगा। फिर दोनों को क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट, तो ये माइनस था ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस था ये माइनस हो जाएगा, ठीक। ये कैंसिल हो गया तो आ गया सेवन एक्स, देखो माइनस का थ्री और माइनस का सिक्स, माइनस का नाइन, तो ये आपका क्वोशेंट हो गया जाकर के, और ये आपका रिमाइंडर हो गया। तो आप लिखेंगे क्यू एक्स जो है वो एक्स माइनस थ्री आ गया और आर एक्स जो है वो सेवन एक्स माइनस नाइन आ गया। जरा ध्यान से समझिएगा, आर एस की डिग्री कितनी है, उसकी घात कितनी है, वन है ना। हमने क्या कहा था, इसकी डिग्री इससे बड़ी नहीं हो सकती, देखो इसकी दो थी, ये इससे छोटी है, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन का डिवीजन है, ठीक है। देखिए सेकेंड पार्ट में क्या है, पी एक्स दिया है ये और क्यू एक्स दिया ये। क्यू एक्स में ध्यान रखिएगा, डिग्री ज़्यादा लिख दिया क्या हमने, लगता है डिग्री हमने बहुत खूंखार लिख दिया, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स है, सॉरी एक्स स्क्वायर है। हमने चूंकि बुक में लिखा है x square plus one minus x, और हमने कहा था आपको ऑर्डर्स में लिखना है, सबसे बड़ी डिग्री फिर छोटी फिर छोटी। तो पहले हमने टू लिखा, फिर वन लिखा, फिर जीरो लिखा, ठीक है। अब डिवाइड करो सिंपली वही तरीका, x square minus x plus one से डिवाइड करना है किसको, x power four minus three x square plus फोर एक्स प्लस फाइव, गलती ना हो ध्यान रखिएगा। सबसे पहले किसको कैंसिल करना है, एक्स पावर फोर को, तो इसके नीचे क्या आना चाहिए, एक्स पावर फोर होना चाहिए। तो इसमें किससे मल्टीप्लाई करेंगे एक्स पावर फोर आ जाए, तो आप कहेंगे देखिए अगर एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो x square into x square आएगा एक्स पावर फोर, तो x square minus x square क्या लिख देंगे, एक्स पावर फोर हो गया। जब आप इससे मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा माइनस का एक्स क्यूब, और एक्स क्यूब कहीं यहाँ है नहीं, कहीं आ नहीं रहा है, तो बाहर लिख दो यहाँ पर माइनस का एक्स क्यूब, है ना। और फिर एक्स स्क्वायर का जब वन से करोगे तो प्लस का एक्स स्क्वायर आएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा जब हम नीचे उतारेंगे ना तो डिग्री इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर में होना चाहिए। अब दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, माइनस कर दो, ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस था, ये प्लस, ये कैंसिल हो गया। अब देखो ये पूरा टर्म नीचे आना है, सबसे बड़ी डिग्री कौन सी है, एक्स क्यूब, सबसे पहले ये लिखा जाएगा। चूंकि यहाँ था नहीं इसकी बिरादरी इसलिए हमको बाहर करना पड़ा। सबसे पहले एक्स क्यूब आएगा, फिर माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर, तो माइनस का फोर एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स प्लस फाइव। अब एक्स क्यूब काटना है, क्या तरीका होता है, इसके नीचे क्या आना चाहिए, इसके नीचे एक्स क्यूब आना चाहिए। तो हम एक्स स्क्वायर में एक्स से मल्टीप्लाई करें तो एक्स क्यूब आ जाएगा, तो प्लस हम एक्स बार ले जाएंगे, है ना। जितनी बार ले जाते हैं उसको यहाँ से मल्टीप्लाई किया जाता है। जब एक्स का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर करोगे तो एक्स क्यूब आएगा, जब एक्स का मल्टीप्लाई माइनस एक्स से करोगे तो माइनस का एक्स स्क्वायर आएगा, जब एक्स का मल्टीप्लाई वन से करोगे तो प्लस का एक्स आएगा। अब क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, ठीक। लाइन थोड़ा जो खींचोगे थोड़ा गैप कर देना जिससे माइनस प्लस लिखने में आसानी हो जाए। ये कैंसिल हो गया, माइनस का फोर एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स स्क्वायर, तो माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर और प्लस का फोर माइनस का वन एक्स, तो प्लस का थ्री एक्स और प्लस का फाइव। अब क्या कैंसिल करना है, माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, इसके नीचे सेम नंबर आना चाहिए। तो हम अगर यहाँ पर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कर दें तो ये आएगा माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर और ये माइनस का थ्री एक्स प्लस का थ्री एक्स और ये माइनस का थ्री, सब्ट्रैक्ट कर दो, साइन बदल जाएगा, ये प्लस का, ये माइनस का, ये प्लस का, ये कैंसिल, ये भी कैंसिल बाई चांस हो रहा है, ये एट हो गया। तो ये आपका हो गया क्यू एक्स क्वोशेंट और ये हो गया आपका रिमाइंडर आर एक्स, ठीक है। अब देखो इसकी डिग्री कितनी है, जीरो है ना, ये इससे छोटी है कि नहीं छोटी है, तो हमने कहा या तो ये जीरो डिग्री का होगा या जो इसकी डिग्री होगी वो थोड़ा शायद कैच नहीं हो रहा है, अब कैच कर लीजिएगा इसको, अब कैच हो जाएगा ना, थोड़ा नीचे लिख दिया हमने, तो ये आपका एट हो गया। ऊपर नहीं हो रहा तो ऊपर भी हम खिसका देंगे, ठीक है। तो ये आपका डिवाइड हो गया।
देखिए पी एक्स दिया है x power four minus five x plus six और जी एक्स दिया है आपका minus x square plus two. ये उल्टा लिखा था हमने, डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिख दिया है, पहले सबसे बड़ी डिग्री फिर छोटी, ऐसे लिखा हमने। देखो क्या तरीका होता है, वही पुराना तरीका, minus x square plus two से डिवाइड करेंगे आप, x power four minus five x plus six. अब देखो तरीका क्या होता है, इसके नीचे एक्स पावर फोर आना चाहिए, तो एक्स माइनस, देखिए ध्यान से, सेम साइन यहाँ आना चाहिए, यहाँ पर माइनस एक्स स्क्वायर है, तो माइनस एक्स स्क्वायर में किस चीज़ का मल्टीप्लाई करें कि प्लस का एक्स पावर फोर हो जाए, तो आप कहेंगे माइनस एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करें, तभी तो आएगा ना। तो कितनी बार ले जाओगे, माइनस एक्स स्क्वायर बार ले जाओगे। जब इसका मल्टीप्लाई इससे करोगे तो आएगा एक्स पावर फोर, और ये माइनस का टू एक्स स्क्वायर बाहर लिखो, क्योंकि यहाँ जगह नहीं है, यहाँ इसका टर्म यहाँ नीचे नहीं है। अब दोनों को सेपरेट करो, ये माइनस ये प्लस, ये कैंसिल हो गया। अब सबसे पहले सबसे बड़ी डिग्री लिखोगे, ये degree two x square minus five x plus six. अब देखिए कितनी बार ले जाएंगे, ये सेम नंबर आना चाहिए, और ये माइनस का है तो माइनस का टू टाइम्स ले जाइए, तो जब मल्टीप्लाई करोगे आएगा माइनस का two x square, sorry plus का, प्लस चाहिए ना आपको, और माइनस टू और प्लस का टू, माइनस का फोर, सब्ट्रैक्ट कर दो, माइनस प्लस से कट गया, तो माइनस का फाइव एक्स प्लस का टेन, तो ये आपका क्यू एक्स आ गया, क्वोशेंट क्यू है ये, और ये आपका आर एक्स आ गया रिमाइंडर। अब देखो इसकी डिग्री कितनी है, वन, वो इससे छोटी है। ये प्रूफ नहीं करना है, हम बार बार दिखा रहे हैं कि रिमाइंडर की डिग्री इससे बड़ी नहीं हो सकती, छोटी होगी या जीरो होगी, ठीक है। This is first question. देखिए सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है कि check whether the first polynomial is a factor of second polynomial by division, by dividing second by first. क्या कह रहा है कि बताना है कि पहला जो बहुपद है ये ये दूसरे का गुणनखंड है, फैक्टर है। आपको याद होगा हमने बताया था कि अगर मान लिया टू फैक्टर है सिक्स का, तो डिवाइड करने के बाद में रिमाइंडर जो है वो जीरो आना चाहिए। वो कुछ नहीं करना है, इसको इसे डिवाइड कर दो और रिमाइंडर जीरो आना चाहिए था। रिमाइंडर निकालने के दो तरीके हमने बताए, एक तो वैल्यू रख करके, इन्होंने कहा नहीं आप वैल्यू मत रखिए, आप एक्चुअली डिवाइड करिए इसको। तो हम डिवाइड करेंगे यहाँ पर, इसलिए सिंपली इसको डिवाइड करो। डिवाइड लेंदी होगा क्योंकि वैल्यू बड़ी लग रही है, तो ज़रा सावधानी से करिएगा, गलती होने के चांसेस इसमें बहुत हैं, ठीक है। तो ये आएगा two t to power four my plus का थ्री टी की पावर थ्री माइनस का टू टी स्क्वायर माइनस का नाइन टी माइनस का ट्वेल्व, सही लिखा हुआ है। Two t to power four plus three t cube minus two t square minus nine t minus twelve को डिवाइड करना है टी स्क्वायर माइनस थ्री से।
टी स्क्वायर माइनस थ्री से। देखो सबसे पहले टू टी पावर फोर काटना है, तो यहाँ पर टी स्क्वायर में किससे मल्टीप्लाई करेंगे, सेम चीज नीचे आ जाए, तो आप कहेंगे हम टू टी स्क्वायर बार ले जाएंगे, क्योंकि जितने बार आप ले जाते हैं उससे इसका मल्टीप्लाई करते हैं। जब टू टी स्क्वायर का मल्टीप्लाई आप टी स्क्वायर से करेंगे तो क्या आएगा, टू टी पावर फोर, और माइनस थ्री से करेंगे तो तीन दूनी छः, माइनस का सिक्स टी स्क्वायर इसके नीचे लिखेंगे, फिर दोनों को माइनस ये हो जाएगा प्लस, सब्ट्रैक्ट करेंगे साइन बदल जाते हैं। आप देखिए पूरा सब उतारना है पूरा, ये कट गया, ये आएगा थ्री टी की पावर थ्री माइनस, माइनस का टू और प्लस का सिक्स, तो प्लस का फोर टी स्क्वायर माइनस का नाइन्टी माइनस का ट्वेल्व। अब आपको काटना है थ्री टी क्यूब, तो कितनी बार ले जाओगे थ्री टी क्यूब आ जाए, तो आप कहेंगे यहाँ पर हम ले जाएंगे कितनी बार, प्लस का थ्री टी बार ले जाएंगे। जब इससे मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा थ्री टी क्यूब और माइनस का नाइन टी, तो इसके नीचे लिख दो माइनस का नाइन टी, दोनों को साइन चेंज कर दो, प्लस सब्ट्रैक्शन में साइन चेंज हो जाते हैं, ये इससे कैंसिल हो गया, बाई चांस इससे कैंसिल हो गया, बाई चांस हो रहा है, तो ये हो जाएगा four T square minus twelve. हम एक को ही कैंसिल करने का नियम लगाते हैं, वो अपने आप कैंसिल हो तो कोई बात नहीं है। अब आपको फोर टी स्क्वायर करेंगे तो प्लस का फोर बार ले जाएंगे, इसको गुणा करेंगे तो आएगा फोर टी स्क्वायर माइनस का ट्वेल्व, माइनस प्लस कट गया, यहाँ पर जीरो आ गया। तो आप कहेंगे रिमाइंडर चूंकि जीरो है, so G T is the factor, is the factor of P T. वो पी एक्स आपने पढ़ा है ना, चूंकि एक्स के पद में होता है तो पी एक्स लिखते हैं और ये टी के पद में इसलिए पी टी लिखा हमने। तो आप लिख देंगे यहाँ पर जीरो, ये भी शायद नहीं आ रहा है, यहाँ तक आ रहा है, ये जीरो यहाँ लिखा हुआ है ना, यहाँ पर जीरो लिखा है, ये, ये बार बार इसको खिसकाएंगे नहीं, तो जीरो लिखा हुआ है, चूंकि कैमरा नज़दीक करो तो पूरा बोर्ड नहीं आता है, तो ये हो गया। आप लिखेंगे चूंकि रिमाइंडर जीरो है, शेषफल जीरो है, अतः जो जी टी है वो इसका गुणनखंड है। ओके, ये पी एक्स है और ये जी एक्स है। अब डिवाइड करके देख लो, X square plus three X plus one से डिवाइड करोगे three X power four plus five X cube minus seven X square plus two X plus two. घबराना नहीं भाई दैया इतना बड़ा क्वेश्चन है, होने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। देखिए एक इसको कैंसिल करना है बस, इसका पहला टर्म है एक्स स्क्वायर, इसमें किससे मल्टीप्लाई करेंगे थ्री एक्स पावर फोर आ जाए, तो आप कहेंगे हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री एक्स स्क्वायर से, तो जब थ्री एक्स स्क्वायर से इसका गुणा करोगे तो कितना आएगा थ्री एक्स पावर फोर आएगा, इसमें करोगे तो आएगा नाइन एक्स क्यूब आएगा, इसमें करोगे तो प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर आएगा, माइ प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर आएगा। भाई ये, ये प्लस है, ये प्लस है, सब प्लस होंगे। अब सब्ट्रैक्ट कर दो, माइनस माइनस माइनस, ये सब पूरा स्टेप उतरेगा, ये कैंसिल हो गया। प्लस का फाइव और माइनस का नाइन, तो माइनस का फोर एक्स क्यूब, माइनस का सेवन माइनस का थ्री, माइनस का टेन एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स प्लस का टू। अब कैंसिल किससे करना है, माइनस फोर एक्स क्यूब में। इसमें किससे मल्टीप्लाई करें कि माइनस फोर एक्स क्यूब आएगा, तो आप कहेंगे माइनस फोर से करो और एक्स से करो। तो जब माइनस फोर एक्स से करोगे तो ये आएगा माइनस का फोर एक्स क्यूब, माइनस का फोर एक्स जब इससे आएगा तो पहले तो माइनस आएगा, चार तिया बारह एक्स स्क्वायर, और माइनस का फोर करोगे तो माइनस का फोर एक्स आएगा। ये साइन बदल जाएंगे सबके, क्योंकि माइनस होता है इसमें, ये कट गया, ठीक है। अब देखिए माइनस का टेन और प्लस का ट्वेल्व, तो प्लस का टू एक्स स्क्वायर आएगा, ये प्लस का सिक्स एक्स आएगा और ये प्लस का टू आएगा। अब ये प्लस टू टाइम्स ले जाओ तो आएगा two x square plus six x plus two, sign बदल दो, माइनस माइनस माइनस, सब कट जाएंगे। अब रिमाइंडर कितना आ रहा है, जीरो, तो आप लिखेंगे जीरो है, तो यहाँ लिखेंगे remainder is equal to zero है, so G X is the factor of P X, अतः जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड है, ठीक है। प्रूफ हो गया। डिवाइड सही होना चाहिए, ठीक है, गलती नहीं होना चाहिए। देखिए आप इसको डिवाइड कर, करिए, देखिए क्या होता है। हम डिवाइड करने जा रहे हैं x cube minus three x plus one से डिवाइड करेंगे। ये बड़ी सी वैल्यू है, घबराइएगा नहीं, बड़ी है तो क्या हुआ, x square plus three x plus one. देखो ध्यान से, सबसे पहले काटना है एक्स पावर फाइव को, और यहाँ एक्स क्यूब है, तो एक्स क्यूब में किससे मल्टीप्लाई करें, तो आप कहेंगे भाई एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दूँ, तो x square into x cube, x power five आ जाएगा। एक्स स्क्वायर का जब इससे करोगे तो एक्स क्यूब आएगा, माइनस का इसके नीचे आएगा, माइनस का थ्री एक्स क्यूब, और इससे करोगे तो प्लस का एक्स स्क्वायर आएगा, फिर माइनस ये हो जाएगा प्लस, ये माइनस, लाइन खींच दीजिए, ये कैंसिल हो गया है ना। माइनस का फोर एक्स क्यूब और प्लस का थ्री एक्स क्यूब, तो माइनस का एक्स क्यूब आएगा, अब बाई चांस ये भी कट गया, ठीक है, प्लस का थ्री एक्स आया, प्लस का वन आया है ना। अब आपको माइनस एक्स क्यूब काटना है और यहाँ भी एक्स क्यूब है, तो माइनस वन बार ले जाओ, मल्टीप्लाई करोगे माइनस का एक्स क्यूब आएगा, ये माइनस वन एक प्लस का थ्री एक्स आएगा और ये माइनस का वन आएगा। साइन बदलो, प्लस माइनस प्लस, ये कट गया, कट गया, ये टू आ जाएगा। ये आया रिमाइंडर। आप लिखेंगे रिमाइंडर जीरो नहीं है, शेषफल जीरो नहीं है, अतः यह इसका गुणनखंड नहीं है, ठीक है। तो ये इसमें ये चेक करना था। आगे देखिए, देखिए बहुत ध्यान से समझिएगा, थर्ड क्वेश्चन कह क्या रहा है, मतलब कैसे लगेगा तो हम बता ही देंगे, लेकिन कह क्या रहा है। कह रहा है, बोले अंग्रेजी में कह क्या रहा है, फिर हिंदी में कहेगा वो, obtain all the other zeros of this, इसका हमने नाम दिया पी एस, इसके जीरोस, अदर जीरोस निकालने हैं और दो जीरोस दिए गए हैं, यानी ये एक बहुपद है, ये एक Polynomial है, इसके दो शून्यक दिए हैं, अदर शून्यक निकाले हैं, अदर जीरोस निकाले हैं। देखिए अगर याद करिए कक्षा नौ, क्लास नाइन्थ की, ये जितने डिग्री का है ना उतने जीरोस हैं होंगे इसके। ये कितने डिग्री का? चार डिग्री का है, तो इसके एक्चुअली में फोर जीरोस होंगे, चार शून्यक होंगे जीरोस, ठीक है, चार शून्यक होंगे इसके शून्यक, मतलब x की वो वैल्यू जो उसको जीरो कर दे, है ना। याद करिए नाइन्थ में, अगर हम x की एक वैल्यू अल्फा मान लें तो इसका फैक्टर x माइनस अल्फा हो जाएगा, है ना। जरा समझने की कोशिश करिएगा, बहुत ध्यान से समझिएगा। मैंने कहा कि इसके, इसके फोर जीरोस होंगे, फोर जीरोस आर, चार शून्यक हैं, चार शून्यक कौन कौन से हैं? एक अल्फा माना, एक बीटा माना, अब आप कहेंगे बड़े कठिन कठिन न मानिए, तो एक ए माना और एक बी माना, चलेगा नहीं चलेगा? चलेगा। यानी अल्फा, देखिए, यानी एक एक्स की वैल्यू अल्फा है, एक एक्स की वैल्यू बीटा है, एक एक्स की वैल्यू ए है और एक एक्स की वैल्यू बी है। ये हम केवल तरीका समझा रहे हैं, आपको एग्जाम में कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट क्वेश्चन लगाना है। मैं समझा रहा हूं कह क्या रहा है। अगर एक एक्स की वैल्यू अल्फा है वैल्यू, तो इसका एक फैक्टर x माइनस अल्फा होगा, एक x माइनस बीटा होगा। चूंकि ये बहुपद है, ये इक्वेशन नहीं है, समीकरण नहीं है, ये Polynomial है, इसलिए इक्वल टू जीरो हमने लिखा है। एक x माइनस ए होगा और एक x माइनस बी होगा। यानी कि अगर मैं x माइनस अल्फा, भाई इसके फैक्टर किए होंगे ना, वही ये चार फैक्टर होंगे, उन्हीं को अलग अलग जीरो किया होगा, वहीं से तो x निकलता था ना। तो हम अगर इन चारों का मल्टीप्लाई कर दें ऐसे, तो जो रिजल्ट आएगा वो ये होगा, ये होगा three x power four plus six x cube minus two x square minus ten x minus five, है ना। अच्छा, ये हमने अल्फा मान लिया है और ये हमने बीटा मान लिया है।
यानी एक factor x minus root five by three है और एक फैक्टर x माइनस और वो भी माइनस है तो plus root five by three है, और ये दो फैक्टर हमको मालूम नहीं है, x minus a x minus b, और ये इधर ये पी एक्स लिखा हुआ है, ये पूरा पी एक्स नाम इसका दिया है ना। हमको ये वाले फैक्टर चाहिए, तो ये वाले जब फैक्टर निकालेंगे x minus a x minus b, तो इधर पी एक्स है और ये बटे में आ जाएगा, अपान में आएगा, ये है a minus b a plus b, a square minus b square, यानी आएगा x square minus five by three. तो बोले तो हमको पी एक्स को x square minus five by three से डिवाइड करना है और जो रिजल्ट आएगा वो इसके बराबर होगा, यानी आपको डिवाइड करना है। ये केवल हमने कहानी बताई कि क्वेश्चन कह क्या रहा है, ठीक है। तो अब हम इसको इससे डिवाइड करने जा रहे हैं, ठीक है, समझ में बात आ रही होगी। देखिए अब मैं इसको इससे डिवाइड करना हो, सुनिए ध्यान से, हमको काटना है थ्री एक्स पावर फोर और यहाँ पहला स्टेप है एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर में किससे मल्टीप्लाई करें कि थ्री एक्स पावर फोर आ जाए, तो आप कहेंगे भैया थ्री एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो। तो जब थ्री एक्स स्क्वायर को इससे किया तो आ गया थ्री एक्स पावर फोर। जब हमने थ्री एक्स स्क्वायर का इससे किया, देखिए माइनस फाइव बाई थ्री का मल्टीप्लाई किया थ्री एक्स स्क्वायर से, तो थ्री थ्री कट गया, माइनस फाइव एक्स स्क्वायर आएगा, वो इसके नीचे लिख दो, चलेगा? चलेगा नहीं, दौड़ेगा। ये माइनस ये प्लस, साइन चेंज होते हैं ना, ये इसको कट गया, ये क्या आया सिक्स एक्स क्यूब, ये आएगा प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का टेन एक्स माइनस का फाइव। अब देखो ध्यान से, अब आपको सिक्स एक्स क्यूब काटना है और यहां पर क्या है, यहां पर क्या है एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर में किससे गुणा करें कि सिक्स एक्स क्यूब आ जाए, तो आप कहेंगे प्लस सिक्स एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, तो इसमें करेंगे क्या आएगा सिक्स एक्स क्यूब, और जब माइनस फाइव अपान थ्री में मल्टीप्लाई सिक्स एक्स से करोगे तो तीन दूनी छः माइनस का टेन एक्स, इसके नीचे लिख दो, साइन बदलो, माइनस प्लस, बाई चांस की बात है, ये दोनों रिंग हो गए, ये क्या आ गया three x square minus five, अब प्लस के थ्री बार ले जाओ तो ये मल्टीप्लाई करोगे three x square minus five आया, रिंग रिंग ये भी हो गए, ये कट गए, ये जीरो हो गया, ठीक। तो इसका मतलब क्या हुआ, एक फैक्टर ये है और एक फैक्टर ये, ठीक है। तो यानी कि ये जब हम लिखेंगे इसको, देखिए ध्यान से, यहां तक नोट कर लिया ना, तो इसको इससे गुणा करेंगे और इसको प्लस करेंगे तो ये आता है ना, तो आपका ये फैक्टर हो जाएगा, यानी other factors are, other factors are, other factors आर, मतलब अन्य गुणनखंड होंगे, अन्य गुणनखंड क्या होंगे, एक ये होगा three x square plus six x plus three, इसमें थ्री कॉमन ले लो तो आएगा x square plus two x plus one, और ये आपका एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर है। और शून्यक निकालने के लिए, जीरोज निकालने के लिए इसको जीरो करते हैं ना, तो एक्चुअली ये लिखा है x plus one x plus one दो बार, और इसको कर दो जीरो, तो जब x प्लस वन को जीरो करोगे तो x की वैल्यू माइनस वन दो बार आएगी। तो दो जीरोज आपके ये आ गए और दो जीरोज ये आपके आ जाएंगे। आ रहा पूरा कैमरे में, ये इधर कर दो, x प्लस वन जीरो करोगे एक बार, एक बार और करोगे तो एक x की वैल्यू माइनस वन यहाँ से भी आएगी और यहाँ से भी आएगी, ठीक है। तो ये तरीका होता है। डिवाइड थोड़ा सा लंबी है, वो आप भी तो लंबे हो गए हो, उतने ही लंबे हैं, ठीक है। तो this is question number third. देखिए क्वेश्चन ये कह रहा है, इंग्लिश में क्या कह रहा है, on dividing x cube minus three x square plus x plus two, यानी इसको डिवाइड किया गया है, इसको पी एक्स हमने मान लिया, the by the polynomial g x, जिससे डिवाइड किया गया वो जी एक्स है, ये क्वोशेंट बचा है, ये रिमाइंडर बचा है। कहते हैं कि इसको भाग किया गया है क्यू एक्स जी एक्स से, तो जो आपका भागफल है यानी जिसको कि क्यू एक्स मानते हैं वो एक्स माइनस टू है और शेषफल इतना है। तो कहते हैं जी एक्स की वैल्यू निकालिए कि जी एक्स यहाँ पर आएगा क्या। देखो जी एक्स कैसे निकाला जाएगा, <clears throat> देखिए ध्यान से। देखिए आप जानते हैं जब पी एक्स को आप डिवाइड करते थे जी एक्स से और यहाँ बचता था क्यू एक्स, नाम आपको मालूम है, और रिमाइंडर आता था आर एक्स, तो आप ये जानते हैं कि g x into q x plus r x is equal to p x. आपने पढ़ा है, हम जानते हैं, वी नो दैट, आप लिखेंगे हम जानते हैं, वी नो दैट, हम जानते हैं, हिंदी में लिख लेंगे कि, कि g x into q x plus r x is equal to p x, ये आप जानते हैं। अब आपको जी एक्स निकालना है, तो जैसे अलजेब्रा में सॉल्व करते हैं वैसे सॉल्व कर लो। G x into q x is equal to, इधर क्या है, इधर है पी एक्स और उसमें से आर एक्स माइनस कर दो, है ना, और आपको निकालना है जी एक्स, तो जी एक्स की वैल्यू क्या आएगी, P x minus r x, और जो क्यू एक्स है ना वो डिवाइड में आ जाएगा, यही तो आएगा। अब जरा पी एक्स का मान लिखो, क्या है पी एक्स, तो पी एक्स का मान है आपका x cube minus three x square plus x plus two, ये है पी एक्स। माइनस कर दो आर एक्स, आर एक्स है आपका माइनस का टू एक्स प्लस का फोर, और अपान कर दो कितना, क्यू एक्स कितना है, एक्स माइनस टू। क्या दिख रहा है आपको कि ऊपर वाली चीज को नीचे वाली चीज से भाग करना है, डिवाइड करना है, काम खत्म। अब जरा उसका मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर लो, गलती ना हो पाए हैं। चलो एक बार फिर से इसको जरा ब्रैकेट खोलो, ये इधर जी एक्स चल रहा है, देखिए ये आएगा x cube, x cube minus का थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स प्लस का टू प्लस का टू एक्स माइनस का फोर, ये ब्रैकेट खोल दिया हमने, है नहीं। अपान में क्या है, एक्स माइनस टू। देखिए एक्स क्यूब ये है, माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर है और प्लस का थ्री एक्स है और माइनस का टू है, divided by x minus two. यहाँ तक हम पहुँच गए। अब इसको भाग करिए, जो डिवीजन मेथड होता है ना, अब इसमें गलती ना हो रही हो एक बार चेक कर लीजिए, कहीं मिस्टेक ना हो लिखने में, कभी कभी हो जाती है। अब देखो कैसे डिवाइड करेंगे, x माइनस टू से, देखो इस स्टेप को नोट कर लिया ना, तो थोड़ा हम जगह बचा रहे हैं, हम इसी को ऐसे लिखे दे रहे हैं और यहाँ पर x माइनस टू से डिवाइड कर देते हैं और यहाँ आंसर लिखेंगे। अब देखो ध्यान से, आपको पहले एक्स क्यूब काटना है ना, जितनी बार ले जाओगे उस साइज से मल्टीप्लाई करोगे तो कितनी बार ले जाओगे, एक्स स्क्वायर बार ले जाओगे, तो यहाँ आएगा एक्स क्यूब माइनस का two x square minus plus, ये कट गया, ये आएगा माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स माइनस का टू। अब आपको माइनस एक्स स्क्वायर के नीचे माइनस एक्स स्क्वायर चाहिए तो माइनस एक्स बार ले जाओ, तो आएगा माइनस का x square minus minus plus का टू एक्स प्लस माइनस कट गया, यहाँ पर आएगा x minus two plus one बार ले जाओ तो आएगा x minus two minus plus ये कट जाएगा, रिमाइंडर जीरो हो गया, यही आपका जी एक्स आ गया, है ना। तो आपको पहले पहचानना पड़ेगा ना कि क्वेश्चन क्या ही क्या रहा है, थोड़ा सा उसकी जो लैंग्वेज है वो आपको पहचाननी पड़ेगी, भाषा क्या है, ठीक है। नोट करिए इसको। देखिए जो फिफ्थ क्वेश्चन है ना, ये थोड़ा टेक्निकल है, है बहुत इजी, ठीक है, थोड़ा सा इसकी लैंग्वेज अजीब है, ध्यान समझिएगा। इसमें लिखा given give examples of P X Q X G X R X. तो पहले तो आप समझ लीजिए कि पी एक्स को डिवाइड करते हैं आप Q X sorry G X से डिवाइड करते हैं आप, और क्यू एक्स आंसर आता है और रिमाइंडर आर एक्स बचता है, ये आप जानते हैं, है ना। और ये भी आप जानते हैं कि जी एक्स into Q X multiply करेंगे, प्लस में आर एक्स करेंगे तो इक्वल टू पी एक्स मिलता है। और ये भी आप जानते हैं कि इसकी जो डिग्री होती है ना, वो इससे छोटी होती है या जीरो होती है, यानी degree of degree R X की जो है या तो जीरो होगी या लेस देन होगी डिग्री ऑफ जी एक्स। ये आप जानते हैं ना, डिग्री आप जानते हैं, हिंदी में भी घात को डिग्री कहते हैं, इसके लिए ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और ये लेस का मतलब होता है जिधर इसका मुंह है वो बड़ा है, इसकी डिग्री बड़ी, इसकी डिग्री छोटी है। तो हम जो भी एग्जाम्पल लेंगे इसकी डिग्री जीरो ही मान लेंगे, काम ही खत्म। दिया होगा तो अलग की बात है। जरा पहला क्वेश्चन क्या है, क्या आ रहा है, देखिए चूंकि आपको एग्जाम्पल देना है, ठीक है, तो बहुत लोग इसमें ए बी सी डी मानकर बहुत सारा सॉल्व करते हैं, वो भी तरीका ठीक है, लेकिन आप डायरेक्ट करिएगा, ठीक है, लेकिन आंसर हमारा मैच करेगा आपकी बुक से ज़रूरी नहीं है। पहले कहा गया degree of P X is equal to degree of Q X. देखो ध्यान से, अभी आप क्या कह रहे हैं कि पी एक्स को आपने, देखो पी एक्स क्यू एक्स आपको मालूम है, इसलिए हम वो नहीं बना रहे, समझने की कोशिश करो, मैं ऐसे बना रहा हूं, ठीक है, वो आपको मालूम है पी एक्स क्यू एक्स क्या है। तो कह रहे हैं डिग्री ऑफ पी एक्स जो है ना, डिग्री ऑफ क्यू एक्स के बराबर है, क्यू एक्स बोले तो वहां, तो हमने यहां एक दो डिग्री का इक्वेशन लिखा, ये दो डिग्री का लिखा, ठीक, और कहते हैं ये भी दो डिग्री का होगा, और नीचे वाली चीज को हमने जीरो डिग्री का मान लिया। आप समझने की कोशिश करो, ये क्यू एक्स है ना, क्यू एक्स अगर दो डिग्री का है, अगर क्यू एक्स की यहां लिखे दे रहे हैं, हम जानते हैं P X is equal to G X into Q X plus R X. अगर आप क्यू एक्स को दो डिग्री मानते हैं, समझने की कोशिश करिएगा, तो आप अगर जी एक्स से मल्टीप्लाई कर रहे हो और जी एक्स अगर एक डिग्री का भी हो जाएगा तो ये डिग्री प्लस हो जाती है, क्योंकि मल्टीप्लाई हो रहा है ना, तो डिग्री जुड़ जाएंगी, डिग्री बड़ी हो जाएगी, यानी इसकी डिग्री फिलहाल वन नहीं हो सकती, तो ये तो जीरो डिग्री का हो जाएगा, तो जीरो डिग्री बोले तो कांस्टेंट हो जाएगा, नियतांक हो जाएगा, तो कि कौन, जी एक्स, तो इसको कांस्टेंट मान लो, इसको टू मान लिया हमने। अब टू टू खराब लग रहा है, ये डिग्री लिखी है हमने यहाँ पर, हमने इसको फाइव मान लिया, चलेगा। ये दो डिग्री का था, ये समझने के लिए लिखा हमने, तो यहां हमने मान लिया three x square plus six x plus two, और ये भी दो डिग्री का कह रहे हैं, ये भी दो डिग्री का है, तो हमें इसको ऐसा मानना पड़ेगा, जरा समझिएगा, इसको ऐसा मानना पड़ेगा कि इसका और इसका मल्टीप्लाई करने पर, इसका और इसका मल्टीप्लाई करने पर सेम वैल्यू आए। तो कुछ ऐसा मानो कि मल्टीप्लाई करना थोड़ा आसान हो जाए, ठीक है। तो इसको मान लो six x square plus three x two x plus two मान लो, टू एक्स प्लस टू मान लो, ठीक है, और इसमें इसकी डिग्री भी टू आएगी, ठीक है, इसकी डिग्री टू आएगी, तो यहाँ पर आप टू कॉमन ले लो, इसको मान लो three x square plus x plus one और यहाँ मान लो टू, तो जब इसका इससे मल्टीप्लाई करोगे तो सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाएगा, प्लस का टू एक्स आ जाएगा, प्लस का टू आ जाएगा और प्लस जीरो करो, यही आंसर आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि six x square plus two x plus two is equal to two, three x square plus x plus one और प्लस इसको जीरो मान लिया हमने। समझ में आई बात नहीं है। अब आप कहेंगे ये एडजस्टमेंट हम कैसे करें, हमको तो मालूम नहीं। तो अगर आप नहीं करना चाहते हो इसको ए मान लो, बाद में आप मल्टीप्लाई करो, फिर इसकी जो पावर है उसको, मतलब इसका कोफिशिएंट जो गुणांक है उसको कंपेयर करो और ए की वैल्यू निकालो, वो भी तरीका हो सकता है। तो ये पहला पार्ट है, डायरेक्ट करो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सेकेंड पार्ट कह रहा है degree of Q X is equal to degree of R X. Q X और आर एक्स की डिग्री सेम है, तो मैंने क्यू एक्स की डिग्री यानी वन मान लिया और आर एक्स की डिग्री में भी एक्स मान लिया, कोई दिक्कत है? अब अपना दिमाग लगाएंगे और कुछ नहीं बोला इन्होंने। तो हमने कहा ठीक है, मैं इसको एक्स स्क्वायर मान ले रहा हूँ, अब इसका इससे मल्टीप्लाई करोगे एक्स क्यूब आएगा प्लस एक्स, तो यहाँ मान लो एक्स क्यूब प्लस एक्स, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका, अ, जी एक्स, ये हो जाएगा आपका क्यू एक्स, ये हो जाएगा आपका आर एक्स, ये हो जाएगा पी, पी एक्स। अगर लिखना चाहो तो आप कहोगे x cube plus x is equal to x cube plus x is equal to x square into x, x square into x plus x, यही तो आ रहा है, हो गया, डायरेक्ट कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब कहते हैं आर एक्स की डिग्री जीरो है, डिग्री जीरो है, यानी का वही जीरो है, तो मान लीजिए ये वन है, डिग्री जीरो मतलब कोई कांस्टेंट टर्म है, ये वन है, ठीक है, मान लेते हैं। तो अगर आप यहाँ एक्स स्क्वायर से डिवाइड करते हो और मान लिया आप यहाँ एक्स बार ये आता है, तो ये क्या आएगा, एक्स क्यूब प्लस वन आएगा, इसका इसका मल्टीप्लाई करोगे प्लस वन करोगे तो आप कहोगे x cube plus one is equal to x into x square plus one, हो गया। तो ये पी एक्स है, ये जी एक्स है, ये क्यू एक्स है, ये आर एक्स है। तो ये एक्सरसाइज फिनिश हो गई। Next in the next video, तब तक के लिए गुड नाइट।